हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और अच्छी तरह अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने की कोशिश करेंगे अच्छे से Distance and Displacement को। हिंदी में कहते हैं इसको दूरी एवं विस्थापन। तो शुरू करते हैं। क्या होता है बताइए? डिस्टेंस को हिंदी में क्या कहते हैं बताइए? दूरी। और Displacement को हिंदी में क्या बोलते हैं? विस्थापन। काफ़ी सिंपल सी चीज़ है, है ना। कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करेंगे इससे, है ना। क्या होता है डिस्टेंस? जब हम लोग बिल्कुल सिंपल सी अगर बात करें, एक पॉइंट है मान लेते हैं, लोकेशन है ए, दूसरा लोकेशन है हमारा बी। अब ए और बी के बीच, that is a से अगर निकलना हो और बी में पहुंचना हो, इसको बोलते हैं हम लोग इनिशियल पॉइंट, प्रारंभिक बिंदु, और ये हमारा फाइनल पॉइंट, ये हमारा हो गया अंतिम बिंदु। तो जहां से शुरू करना है वो पॉइंट है इनिशियल पॉइंट, और जो हमारा डेस्टिनेशन है जहां पे पहुंचना है वो फाइनल पॉइंट। अब इसको पहुंचने के लिए हमारे पास एक रास्ता है, ऐसा रास्ता तो कैसा भी हो सकता है, this is the रास्ता। क्या सिर्फ यही रास्ता हो सकता है? हम दूसरा रास्ता चूज कर सकते हैं, बहुत सारे रास्ते हो सकते हैं। मानते हैं कि हमारे पास ये रास्ता अवेलेबल है, this is the रास्ता, इसको हम बोलते हैं पाथ। ये जो पूरा पाथ है, इस पाथ का जो लेंथ है, इस पूरे पाथ के लेंथ को हम कहते हैं डिस्टेंस कवर्ड। ओके, और जब हम डायरेक्ट ले लें ए से बी, पाथ हो या ना हो इससे फर्क नहीं पड़ता है, जो डायरेक्ट वाला डिस्टेंस है फ्रॉम ए टू बी, एक डायरेक्शन भी हम मेंशन करेंगे, ये है रास्ता और ये है डायरेक्ट वाला, इसको बोलेंगे हम लोग Displacement. समझ गए? तो ए से बी डायरेक्ट जो हम एक रास्ता बनाएंगे, हो सकता है नहीं भी हो सकता है, रास्ता हो तो अच्छी बात है, वो जो रास्ते का लेंथ है from A to B direction के साथ, उसको हम बोलते हैं Displacement या विस्थापन हिंदी में। और जो रास्ता आप चूज करेंगे, कोई भी रास्ता, अगर रास्ता आपका मान लेते हैं ऐसा है, तो ये रास्ते का लेंथ अलग होगा। तो जो रास्ता आप लेंगे, मान लेते हैं ये एक रास्ता है, जिस रास्ते को आप लेंगे उस रास्ते का लेंथ को हम कहते हैं डिस्टेंस कवर्ड। अगर रास्ता बदलेंगे तो डिस्टेंस का जो वैल्यू है वो बदल सकता है, है ना, बदल सकता है। इसीलिए हो सकता है कि रास्ते का लेंथ, दो रास्ते का लेंथ सेम हो, है ना। लेकिन जो Displacement का वैल्यू है that will not change अगर दो पॉइंट्स फिक्स कर दिए, दो बिंदु फिक्स कर दिए, इनिशियल और फाइनल। तो एक बात समझ आ गई, रास्ते के टोटल लेंथ को अगर आप जाएं जाके वापस आएं तो जाना अलग रास्ता मानेंगे, आना अलग रास्ता मानेंगे, अगर आप सेम रास्ते से आए तो भी, है ना। तो पूरे रास्ते का लेंथ को हम कहते हैं डिस्टेंस कवर्ड। ओके, तो डिस्टेंस कवर्ड को डिफाइन कर देते हैं। Distance, the total length of the path, The total length of the path covered by the particle, covered, covered या traversed या traveled, ये सब इस्तेमाल करते हैं हम लोग डिस्टेंस के साथ। और बाय द पार्टिकल, हाँ रास्ता सीधा होगा तो उसी पाथ का लेंथ ले लेंगे। The total length of the path covered by the particle <clears throat> in some time interval, in है ना डेफिनेट टाइम इंटरवल, लिखने की उतनी ज़रूरत नहीं है। टाइम इंटरवल, टाइम तो लगेगा ही, कोई पाथ अगर कवर करेगा उसमें टाइम का लगना कंपलसरी है। The total length of the path covered by the particle is called distance. दूरी क्या है? कुल पथ की लंबाई किसी कण द्वारा, कण मतलब ऐसा पार्टिकल, ऐसा ऑब्जेक्ट, ऐसा वस्तु जो चले बट उसका साइज को हम इग्नोर करें, है ना, तो उसको हम पार्टिकल कहते हैं। कण द्वारा पूरे the total length of the path covered by the particle, कण द्वारा तय की गई कुल पथ की लंबाई को दूरी कहते हैं। लिख सकते हैं आप, कण द्वारा तय की गई, तय की गई कुल पथ की लंबाई को दूरी कहते हैं। Displacement कैसे लिखेंगे बच्चों? तो Displacement हमारा हो जाएगा, इसी में लिख देते हैं, Displacement हो जाएगा क्या, हम्म, the displacement, the minimum distance, है ना, the minimum distance between two points, इसमें डायरेक्शन भी मेंशन करना पड़ेगा, directed from the minimum distance between two points, D I R E C T E D, directed from initial point to final point. ये कहना जरूरी है, डिस्टेंस में ये कहना बिल्कुल नहीं है। From initial point to final point is called क्या है बच्चों, displacement of a particle is called displacement. ठीक है, तो ये डेफिनेशन हो गया। सबसे पहला हमारा पॉइंट हुआ डिस्टेंस और Displacement का डेफिनेशन। ओके, चलिए नेक्स्ट कुछ पॉइंट्स और भी लिखते हैं।
अब जो डिस्टेंस है, जैसे मैं बोलूं कि यहाँ से हमने कितना मीटर चला, चार मीटर, और इधर हमने टर्न लिया कितना मीटर, तीन मीटर्स। तो बताइए डिस्टेंस कितना कवर होगा? सिंपली चार इधर तीन इधर, तो टोटल कितना हो गया फोर प्लस थ्री कितना मीटर, सेवन मीटर। अगर मैं Displacement की बात करूं तो ये इनिशियल पॉइंट है और ये फाइनल पॉइंट है, डायरेक्ट वाला लेंगे, कितना होगा बताइए, फोर स्क्वायर प्लस थ्री स्क्वायर का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा, फाइव मीटर। चार स्क्वायर सोलह, तीन स्क्वायर नौ, सोलह नौ पच्चीस का स्क्वायर रूट पाँच आएगा, फ्रॉम इनिशियल टू फाइनल। तो ये जो चार और तीन जोड़ के साथ आना हुआ, इसको अलजेब्रिक एडिशन कहते हैं, बीजगणितीय जोड़, है ना। और ये जो फोर और थ्री जोड़ के पांच आया, इसको बोलते हैं vector addition. That is displacement में डायरेक्शन तो है ही, और ये वेक्टर के एडिशन को फॉलो करता है। मैंने कंप्लीट वेक्टर बता चुका है आपको, तो मुझे इसमें और ज़्यादा डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है। तो डिस्टेंस चूंकि अलजेब्रिक एडिशन को फॉलो करता है, तो डिस्टेंस इज अ कैसा क्वांटिटी, स्केलर क्वांटिटी। वाई? क्योंकि जो दूरी है वो बीजगणितीय जोड़ को फॉलो करता है, और displacement is a vector quantity. ठीक है, इस पे कंप्लीट मैंने बहुत सारे वीडियोस बना चुके हैं, है ना, मतलब पूरा का पूरा वेक्टर को मैंने समझा चुका है ऑलरेडी। अगर आप वेक्टर नहीं देखें तो पहले वेक्टर देख लें। अब डिस्टेंस किस पर डिपेंड करेगा, मैंने बताया रास्ता अगर आप बदलेंगे तो डिस्टेंस का जो वैल्यू है, मैग्नीट्यूड है, that will also change. Okay, may not change अगर दोनों का वैल्यू सेम हो तो कोई बात नहीं, है ना। डिस्टेंस डिपेंड्स ऑन पाथ, लेकिन जो हमारा Displacement है वो इनिशियल और फाइनल का डायरेक्ट उस पर डिपेंड करेगा। आप किस रास्ते पे जा रहे हैं उससे मतलब नहीं है आपको, बस इनिशियल और फाइनल अगर स्पेसिफाइड है तो दोनों के बीच डायरेक्ट जो डिस्टेंस होगा from initial to final, that is displacement. Distance depends on path while displacement, displacement is independent of path, is independent of path. तो किस पे डिपेंड करता है? Depends only on initial and final position. It depends Only on initial and final positions. Okay, initial position और फाइनल पोजीशन पे डिपेंड करता है बस। कौन? Displacement. ये तीसरा पॉइंट हो गया, ठीक। अब और भी कुछ बातें हो सकती हैं कि जो आप कितने रास्ते बना सकते हैं दो पॉइंट्स के बीच, इन्फिनाइट रास्ते, लेकिन सीधा वाला तो एक ही हो सकता है, है ना। तो infinite distances are possible, infinite, मैं ये कह रहा हूं कि एक पॉइंट है ए, दूसरा पॉइंट है बी, तो ए और बी के आप कितने सारे रास्ते बना सकते हैं, लेकिन डायरेक्ट वाला तो एक ही होगा। इन्फिनाइट डिस्टेंसेस आर पॉसिबल, है ना, between two fixed points, between two fixed points, लेकिन Displacement एक ही पॉसिबल है, only single value of displacement, only single value of displacement is possible अगर दो पॉइंट्स को फिक्स कर दिया जाए, बिटवीन टू फिक्स्ड पॉइंट्स, है ना, सिर्फ एक ही वैल्यू पॉसिबल है, किसके लिए? Displacement के लिए। अगर दो पॉइंट्स को हम क्या कर दें, फिक्स कर दें। I think आपको बात समझ आई होगी, उतार लीजिए, आसान चीजें लिखा दे रहे हो, फिर क्वेश्चंस करेंगे, मजा आएगा। ओके, चलिए बहुत बढ़िया, पॉइंट नंबर आप दे सकते हैं, आपकी मर्जी है। नेक्स्ट कुछ बातें होंगी, जैसे हम लोग अक्सर सुनते हैं कि distance can not be negative, तो यहाँ पे आप थोड़ा सा ख्याल रखें, और Displacement पॉजिटिव हो सकता है, निगेटिव हो सकता है, जीरो हो सकता है। हम लोग एक नंबर लाइन लेते हैं, मतलब एक लाइन लेते हैं, है ना। अभी मानते हैं कि जो पाथ है हमारा वो स्ट्रेट है, कैसा है बताइए? स्ट्रेट पाथ है। तो बताइए, मान लेते हैं कि यहाँ पे मैंने ओरिजिन माना है ना, यहाँ ज़ीरो मीटर है और यहाँ पे हमारा पाँच मीटर्स है और यहाँ पे हमारा दस मीटर्स है, पंद्रह मीटर्स और ये बीस मीटर, मीटर्स नहीं मीटर, लोकेशन को मीटर से बोलेंगे, zero metre, five metre, ten metre, fifteen metre और ट्वेंटी मीटर। और इधर हमारा वही negative five metre, negative ten metre, और पीछे जा सकता है, जगह नहीं है। अब क्या है हमारा कि अगर मान लेते हैं कि हमने शुरू किया, ये ए पोजीशन है और ये बी पोजीशन है, है ना। ए से अगर हम बी जा रहे हैं, तो हमारे लोकेशंस के हिसाब से जो पोजीशन हमने स्पेसिफाई किया है, ए से बी 5 से 20 पोजीशन इंक्रीज कर रहा है। पोजीशन क्या कर रहा है बच्चों? इंक्रीज कर रहा है। जब पोजीशन बढ़ेगा तो बताइए डिस्टेंस, पहले तो Displacement निकाल लेते हैं, कितना होगा Displacement बताइए? 5 से 20, 5 5 10 5 15, डायरेक्ट वाला यही है। कितना आया? 15 मीटर। बेटर ये होगा कि फाइनल पोजीशन कितना है, final position minus initial position, है ना। तो दो पोजीशंस के बीच का जो डिफरेंस है स्ट्रेट लाइन में, हमें क्या देगा? Displacement देगा। फाइनल कितना पोजीशन है? 20 मीटर। इनिशियल कितना है? 5 मीटर। कितना आया बच्चों? 20 में 5 गया, 15 मीटर्स। डायरेक्शन क्या होगा? फ्रॉम ए टू बी। लिखने की जरूरत नहीं थी, पॉजिटिव आ गया, इसका मतलब ए टू बी हो गया। ए टू बी, इस डायरेक्शन को हम मान ही लेते हैं कि पॉजिटिव डायरेक्शन है, इंक्रीजिंग वाला है, ठीक है। उसी तरह Displacement की अगर हम बात करें, Displacement तो हो गया, अब किसकी बात करें? डिस्टेंस। तो डिस्टेंस कितना होगा बताइए? 5 5 10 5 15, सिंपली 15 मीटर्स। तो आप खुद देखें जो Displacement है और डिस्टेंस है दोनों बराबर हो गया। That is we can say displacement का मैग्नीट्यूड, ये मॉडुलस मतलब मैग्नीट्यूड, इसका जो वैल्यू है इसको मैग्नीट्यूड कहते हैं, है ना। मैग्नीट्यूड ऑफ द Displacement लिख लीजिएगा आप, Displacement का मैग्नीट्यूड लिख ही देते हैं, मैग्नीट्यूड ऑफ Displacement किसके बराबर आ गया? डिस्टेंस के बराबर। यहां पे आप अगर देखेंगे ए से बी में क्या हुआ, डायरेक्शन नहीं बदला। जब आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में जाते हैं और डायरेक्शन नहीं बदलता है तब तो स्ट्रेट लाइन होना ही है, मतलब स्ट्रेट लाइन है, डायरेक्शन नहीं बदल रहा है, तो Displacement का जो मैग्नीट्यूड है और डिस्टेंस दोनों बराबर होगा। आप बोलेंगे सर ये क्यों लगाए, अब समझिए, अगर यही कहानी होती बी से ए की तरफ, याद रहे यहां पे लाइन कैसा है, straight line, S T R A I G H T, ये पूरा लिख सकते हैं आप, है ना। तो बताइए यहां पोजीशन बी से ए की तरफ क्या हो रहा है, पोजीशन डिक्रीजेस, जैसा हमने वहां पे बनाया है कि आगे अगर पोजीशन बढ़ता हुआ मानेंगे तो पीछे पोजीशन घटता हुआ होगा, तो Displacement कितना होगा, final position minus initial position, minus minus initial position. Final position कितना हो गया, 5 मीटर और इनिशियल 20 मीटर। अब देखिए घट के कितना आया, 15, निगेटिव 15 हो गया।
निगेटिव का मतलब ही हुआ फ्रॉम बी टू ए, क्योंकि ए टू बी को पॉजिटिव माने हैं तो बी टू ए क्या होगा, निगेटिव। देखिए Displacement निगेटिव आया। Displacement का मैग्नीट्यूड कितना होगा, वैल्यू कितना होगा, 15 होगा। डिस्टेंस कितना होगा, डिस्टेंस देखिए 5, 5 10, 5 15, अब भी दोनों बराबर आया। मतलब डिस्टेंस और Displacement का जो मैग्नीट्यूड वो हम कंपेयर कर सकते हैं। यहाँ चूंकि निगेटिव भी आ सकता है, और ये निगेटिव और पॉजिटिव सिर्फ स्ट्रेट लाइन में ही आता है, लिख लीजिए। निगेटिव पॉजिटिव वाला जो मामला है Displacement में या किसी और फिजिकल क्वांटिटी में, this is valid only for the straight line. जब ये लाइन चेंज कर देगा, नॉर्थ साउथ वेस्ट ईस्ट सब में चलेगा, तब उस सिचुएशन में हमें वेक्टोरियली डायरेक्शन को बताना पड़ेगा। समझेंगे आप धीरे धीरे। जब एक लाइन होगा, आप इतना जान लें कि एक डायरेक्शन को अगर पॉजिटिव मानेंगे उसके उल्टे डायरेक्शन को निगेटिव मानेंगे, है ना। तो क्या जाना हम लोगों ने, if there is no change in direction, जब डायरेक्शन चेंज नहीं होगा तो बाय डिफॉल्ट आप समझ ही गए कैसा लाइन होगा, स्ट्रेट लाइन होगा। लेकिन जरूरी नहीं कि स्ट्रेट लाइन होगा तो डायरेक्शन चेंज नहीं होगा, जाके तो वापस आ सकता है ना। I am sorry, मतलब ऐसा हो सकता है कि स्ट्रेट लाइन हो और डायरेक्शन चेंज ना हो। देखिए स्ट्रेट लाइन में ऐसा ए से बी, बी से ए आ गया, अभी मैं एग्जांपल बताऊंगा। अभी आप ये जानें कि डायरेक्शन बदल नहीं रहा है तो स्ट्रेट लाइन का होना जरूरी है, है ना। डायरेक्शन नहीं बदलेगा तो क्या हमने जाना, then displacement magnitude is equal to distance. तो कब डिस्टेंस और Displacement का मैग्नीट्यूड बराबर होगा, जब पार्टिकल अपने डायरेक्शन को नहीं बदलेगा, जब पार्टिकल अपने डायरेक्शन को नहीं बदलेगा। तो ये एक स्टार लगा देते हैं, डन। चलिए अगर हम ऐसा करें, ए से बी चले, then again B to A, तो क्या हो जाएगा, Displacement कितना होगा बताइए। ए से चले थे वापस ए में ही आ गए, तो final position minus initial position, वैसे भी वहीं से वहीं, Displacement कितना होगा जीरो, फाइव माइनस फाइव कितना होगा जीरो। देखिए तो Displacement पॉजिटिव भी आया, निगेटिव भी आया और जीरो भी आया। पॉजिटिव कब आया, जब पोजीशन बढ़ेगा, ये सब सिर्फ स्ट्रेट लाइन में। निगेटिव कब आएगा, जब पोजीशन डिक्रीज होगा। जीरो कब आएगा, चलने के बाद भी, जब वो पोजीशन इनिशियल वाला और फाइनल वाला एक ही जगह हो जाए। नहीं चलेगा तो, तो Displacement जीरो होगा ही, है ना। तो Displacement कितना हो गया जीरो। डिस्टेंस कितना होगा कवर बताइए, गया कितना, पाँच पाँच दस पाँच पंद्रह, that is fifteen गया और फिफ्टीन वापस आ गया, that is कितना थर्टी मीटर्स। तो आपको सवाल अगर पूछे क्या बॉडी मूव करने से, मोशन में आने के बावजूद Displacement जीरो हो सकता है, हाँ हो सकता है। कब, जब इनिशियल और फाइनल पोजीशन सेम हो जाए। तो क्या लिखेंगे हम लोग, एक स्टार लगा देते हैं, if Initial and final positions are same, है ना, then displacement of a particle is zero. चाहे वो रेस्ट में हो या मोशन में, रेस्ट में होने से तो कोई बात ही नहीं है, वहीं का वहीं रह गया, तो Displacement जीरो होगा और Displacement डिस्टेंस जीरो होगा, दोनों ही जीरो होगा, है ना। एक बात और लिख लेते हैं, अगर रेस्ट में है तो डिस्टेंस और Displacement दोनों का ही वैल्यू क्या होगा, जीरो। समझ गए? तो आपको जब भी बोला जाए कि Displacement पॉजिटिव हो सकता है, निगेटिव हो सकता है और ज़ीरो हो सकता है, तो ये आप ख्याल में रखें, बात हो रही है स्ट्रेट लाइन के। ज़ीरो में तो कोई दिक्कत नहीं है, पॉजिटिव और निगेटिव की जब बात करें तो स्ट्रेट लाइन में वैलिड है। तो क्या लिखेंगे हम लोग, पॉइंट, पॉइंट ये लिखा हम लोगों ने, आप पॉइंट लिख दें, स्टार लगा दें। डिस्टेंस जीरो कब होगा, जब रेस्ट में होगा, मोशन में होगा तो डिस्टेंस कभी जीरो नहीं होगा। तो distance can not be negative, zero हो सकता है और N E G A T I V, और displacement can be positive, negative और zero. Displacement can be positive, negative और जीरो। और ये सब किसकी बात हो रही है अभी, स्ट्रेट लाइन की, ये ना भूलें आप, ठीक है। तो ये बात है। अब बताइए, जब हम लोग डिस्टेंस कवर्ड की बात करेंगे कौन बड़ा होगा, डिस्टेंस बड़ा होगा और Displacement का मैग्नीट्यूड छोटा होगा, क्योंकि शॉर्टेस्ट पाथ लेंथ है, मिनिमम है। तो क्या होगा बताइए, डिस्टेंस और Displacement के मैग्नीट्यूड को जब हम कंपेयर करेंगे तो कौन बड़ा होगा, डिस्टेंस। और अगर डायरेक्शन नहीं बदल रहा है तो बराबर भी हो सकता है। हम ये कह रहे हैं ए से अगर बी चलेंगे तो ये हमारा डिस्टेंस है और ये Displacement है। डिस्टेंस बड़ा भी हो सकता है और यही रास्ता अगर होगा तो वही डिस्टेंस होगा, वही Displacement का मैग्नीट्यूड होगा, है ना। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि डिस्टेंस और Displacement का मैग्नीट्यूड का जो रेशियो है वन से बड़ा या इक्वल है। उसी तरह से इसको प्लाट भी सकते हैं कि Displacement का मैग्नीट्यूड छोटा है या बड़ा है, छोटा है या इक्वल है किससे, डिस्टेंस से। या इसको लिख सकते हैं Displacement का magnitude divided by distance, ratio of displacement magnitude and distance is less than equal to one. Okay, तो ये चीज़ है। तो I think जितनी सारी बातें हमें करनी थी वो कर दिए। एक इंपॉर्टेंट बात जो छूट गई कि डिस्टेंस और Displacement एक फिजिकल क्वांटिटी है, तो इसको तो मेजर करना होगा, मेजर करेंगे तो इसका यूनिट होगा, तो दोनों का ही ऐसा यूनिट मीटर है, है ना।
SI unit of both is क्या, मीटर, M E T R E, M इसका सिंबल। और भी यूनिट्स हैं, किलोमीटर, सेंटीमीटर, बट जो एसआई यूनिट है दोनों का वो मीटर है। और इसको जो डायमेंशनली हम दोनों के लिए क्या इस्तेमाल करेंगे, एल। एल क्या हमारा, डायमेंशंस के लिए इस्तेमाल करेंगे। दोनों ही तो लेंथ है ना, डिस्टेंस हो या Displacement, एक पाथ का लेंथ है और एक शॉर्टेस्ट पाथ लेंथ है। तो ये छोटी-छोटी बातें हैं जो मैंने कर दी। बेसिकली हम जब क्वेश्चन करेंगे तो ज़्यादा हमारी बातें क्लियर होंगी। तो मुझे जितनी सारी बातें समझ आई मैं कर दिया। एक इंपॉर्टेंट बात और बच गई, वो भी करा दे रहा हूँ, है ना। वो ये है कि जब पोजीशन गिवन हो, जैसे Displacement इन टर्म ऑफ, इसको बोलते हैं position vector, displacement in terms of position vector. Vector तो आप पढ़ ही लिए हैं, तो आपके लिए बहुत आसान है। पोजीशन वेक्टर के रिस्पेक्ट में अगर हम Displacement की बात करें तो हम ले लेते हैं ये एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस, तीसरा जेड एक्सिस, है ना। तो यहाँ पे बना तो सकते नहीं, तो ये जेड बना दिया हमने, है ना। और मानते हैं कि यहाँ पे कहीं एक पार्टिकल है, यहाँ बनाना तो मुमकिन नहीं है, मतलब एक्स में कुछ है, वाई का कुछ वैल्यू और जेड का कुछ वैल्यू, यहाँ पे कहीं अगर पार्टिकल को रखे तो यहाँ पे हम बता रहे हैं, लेकिन एक्चुअली थ्री डी में है, थ्री डायमेंशन में पार्टिकल ए में है और कहाँ चला गया बताइए, बी में। तो ए से बी ये अपना क्या चेंज कर रहा है, पोजीशन चेंज कर रहा है। ए का पोजीशन एक्स के तरफ, अगर एक्स मान लिया एक्स वन, और वाई के तरफ वाई वन, जेड के तरफ जेड वन, जब यहाँ पहुंचा तो एक्स के तरफ एक्स टू, वाई के तरफ वाई टू, जेड के तरफ जेड टू। तो ये अपने पोजीशंस को, मतलब एक्स के कोऑर्डिनेट को, वाई के कोऑर्डिनेट को और जेड के कोऑर्डिनेट को चेंज किया। ये जो है इसको ओरिजिन कहते हैं। तो यहाँ पे ये जो हमने मिलाया, ये वाला जो वेक्टर है, पहले जो उसका पोजीशन था इसको बोलते हैं पोजीशन वेक्टर। तो R one is the first position vector, है ना, R one initial position vector है। उसके बाद ये वाला हो गया हमारा are to, जो फाइनल पोजीशन वेक्टर है। आर वन से R two position vector change हुआ। पार्टिकल तो यहां से यहां घसका, जो पोजीशन वेक्टर है, पोजीशन वेक्टर, पहला पोजीशन वेक्टर कौन है, आर वन, कितना हुआ बताइए, एक्स वन आई के मतलब एक्स के तरफ, तो क्या लिखेंगे, X one I cap plus Y के तरफ वाई वन गया हुआ है, Y one J cap plus Z के तरफ जेड वन गया हुआ है, जेड वन के कैप। तो ये हुआ हमारा पोजीशन वेक्टर थ्री डी में। उसी तरह दूसरा वाला फाइनल, ये क्या होगा बताइए, X two I cap plus Y two J cap plus Z two K cap. ये जो पोजीशंस का चेंज है, मतलब change in position vectors R two minus R one, ये क्या हुआ हमारा change in पोजीशन वेक्टर्स क्या होगा, यही देगा Displacement वेक्टर। क्या होगा ये, चेंज इन पोजीशन वेक्टर्स लिखना है कि वेक्टर आप देख लीजिएगा ज़्यादा अच्छा क्या होगा, है ना। तो क्या होगा, Displacement वेक्टर क्या होगा, the change in position, the change in position vector, the change in position vector. तो Displacement वेक्टर हमारा हो गया, या सिंपली Displacement कहें, ये हो गया R two minus R one, R two है कितना हमारा, X two I cap plus Y two J cap plus Z two K cap minus क्या होगा, X one I cap plus Y one J cap plus Z one K cap. तो ये हो जाएगा X two minus X one I cap plus Y two minus Y one J cap plus Z two minus Z one K cap. Solve कीजिएगा तो ऐसे ही आएगा। तो Displacement वेक्टर हमारा कितना आया, इतना आ गया। अगर इसका मैग्नीट्यूड निकालना हो तो बहुत सिंपल है, क्या कर लेंगे, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर का root, that is X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का whole square plus Z two minus Z one का होल स्क्वायर का स्क्वायर रूट। डायरेक्शन निकालना होगा तो निकाल लेंगे, सारी चीज़ें हमें पता ही है। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि आप समझे। इसी को लिखते हैं हम लोग ऐसे, जैसे ये दोनों का डिफरेंस है तो इसी को डेल्टा आर लिख देंगे, है ना, बराबर इसका होगा हमारा डेल्टा एक्स आई कैप, ये होगा change in Y that is delta Y J cap, change in Z delta Z K cap. तो I think जितनी सारी बातें होनी थी, डिस्कशन में आनी थी, मैंने डिस्कस कर दिया। अब सीधे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि किस तरह के क्वेश्चंस डिस्टेंस और Displacement में आ सकते हैं। तो शुरू करते हैं। ओके बच्चों, चलिए बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन लेते हैं। सवाल है, अ पार्टिकल है ना स्टार्ट्स फ्रॉम द ओरिजिन। चार पांच क्वेश्चंस लेंगे, ज़्यादा तो नहीं लेंगे। ओरिजिन मतलब जहां से हम शुरू कर रहे हैं, ओरिजिन में हम एक्स वाई जेड जो भी लेते हैं उसका वैल्यू जीरो लेते हैं। Particle starts from the origin, goes along the x axis, goes along the x axis up to the point, PT point है, P O I N T पूरा लिखिए अगर लिखना है तो, पॉइंट ट्वेंटी मीटर कॉमा जीरो। अब ये क्या चीज़ है समझते हैं। And then returns, and then returns along the same line, to the point negative 20 meter comma 0. Find the distance and displacement. Find the distance and displacement of the particle during the trip. Of the particle during the trip. अब यहाँ पे आपको x और y axis ये सब बनाना आना चाहिए। जब यहाँ पे बोल दिया है ट्वेंटी कॉमा ज़ीरो तो x और y दोनों की बात हो रही है। तो देखिए यहाँ पे x axis और ये y axis है ना। जब ये कह दिया है कि समथिंग कॉमा ज़ीरो मतलब y का वैल्यू ज़ीरो है, जब y zero होगा तो y में तो जाएगा ही नहीं, तो सिर्फ कौन सा एक्सिस होगा, x axis. तो जो भी बात हो रही है वो x axis की हो रही है और कह भी रहा है, है ना। तो मान लेते हैं कि थोड़ा सा और आगे बढ़ा देते हैं इसको, ये हमारा ओरिजिन है, यहाँ पे 20 मीटर है, तो ये जो पॉइंट होगा ये क्या होगा, 20 मीटर कॉमा ज़ीरो, एक्स 20 और वाई ज़ीरो है, और ये कितना निगेटिव 20, एक्स एक्सिस में वाई का वैल्यू ज़ीरो होता है, वाई एक्सिस में एक्स का वैल्यू ज़ीरो होता है, जान लीजिए आप, वैसे भी बात समझनी है तो समझ ही सकते हैं। ये क्या हुआ, negative 20 x comma y comma zero. तो a particle starts from the origin, शुरू कहां से कर रहा है, ओरिजिन से, बहुत बढ़िया। गोज अलोंग एक्स एक्सिस, कहां गया, एक्स की तरफ, 20 मीटर कॉमा ज़ीरो, सबसे पहले यहां पे गया, फिर उसके बाद return along the same line, उसी लाइन से वापस आया, हो तो ऐसे रहा है लेकिन यहाँ बना रहे हैं हम, और निगेटिव ट्वेंटी कॉमा ज़ीरो में आ गया। Find the distance and displacement, तो डिस्टेंस कितना कवर होगा बताइए, बहुत ही आसान। डिस्टेंस क्या होता है, जिस रास्ते पे चला, जाना आना सब कंसीडर करेंगे। गया कितना 20 मीटर, आया कितना 20 मीटर, और कितना पीछे चला 20 मीटर, that is 20 metre गया, 20 मीटर फिर आया, 20 और पीछे चला, that is the total distance covered is 60 metres, है ना, बिल्कुल सही है। अब निकालेंगे Displacement. तो Displacement क्या करते हैं हम लोग, final position minus initial position, या अगर वेक्टोरियली निकालें तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो final position minus initial position क्या होगा, समझ ही आ रहा है, ये कितना होगा, ये फाइनल इनिशियल है और ये फाइनल है, दोनों के बीच 20 मीटर है, पीछे की तरफ है। तो देखते हैं कैसे निकलता है। फाइनल पोजीशन हमारा क्या है, नेगेटिव 20, एक्स नेगेटिव 20 है, तो क्या लिखेंगे, नेगेटिव 20 आई कैप, वाई कितना है 0 प्लस 0 जे कैप।
के तो है ही नहीं, माइनस इनिशियल पोजीशन हमारा क्या है, के अगर लिखना है लिखो जीरो के कैप, ये कितना हमारा origin zero zero, zero I cap plus zero J cap, ये जीरो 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 तो क्या बचा निगेटिव ट्वेंटी आई कैप। जो दिख भी रहा है पीछे की तरफ Displacement है, इनिशियल और फाइनल किधर, इनिशियल से फाइनल किधर है, पीछे की तरफ, या हम कह सकते हैं है ना, ये मीटर में आंसर होगा बीस मीटर है ना लेफ्ट की तरफ, जैसा लिखें आप खत्म, लिख तो दिए ही, तो निगेटिव ट्वेंटी आई कैप आया। तो निगेटिव ट्वेंटी मतलब आई कैप होने से सिर्फ पॉजिटिव इधर होता, निगेटिव आई का मतलब पीछे की तरफ, Displacement इनिशियल से फाइनल किधर है, पीछे की तरफ, आगे की तरफ पॉजिटिव, पीछे की तरफ निगेटिव, सिंपल दिख ही रहा है बीस मीटर तो पीछे की तरफ। डन। चलिए बहुत बढ़िया, दूसरे क्वेश्चन में आते हैं। चलिए बहुत बढ़िया, एक क्वेश्चन हो गया हमारा जो कि आसान था, लेकिन इससे बहुत सारी चीज़ें शायद आपकी क्लियर हो गई। नेक्स्ट आते हैं। A car moves from O to D. A car moves from O to D along the path O A B C D. Along the path, path बनाया है O A B C D, ठीक है, बहुत बढ़िया। As shown in figure, as in figure, figure कैसा है भाई, यहाँ से गया आठ किलोमीटर, फिर पहुंचा यहाँ पे ए में, ओ से शुरू किया, फिर बी तक चला, कितना किलोमीटर्स, चार किलोमीटर्स, फिर चार किलोमीटर्स वापस आया, फिर थोड़ा ऊपर उठा, कितना किलोमीटर, एक किलोमीटर। ये हमारा सी है और ये डी है, और यहाँ पे ऐसे कुछ बना हुआ है, नॉर्थ साउथ वेस्ट ईस्ट। क्या मांगा, what is the distance and its displacement, distance travelled, what is the distance travelled and its net displacement, and its net displacement. मतलब सिंपली डिस्टेंस और Displacement मांगा है और एक रास्ता में चल रहा है। तो सॉल्यूशन करते हैं इसका। डिस्टेंस निकालना तो काफ़ी इजी है बच्चों, कैसे निकलेगा, पूरे पाथ का लेंथ पहले कितना चला आठ किलोमीटर, फिर कितना चला चार किलोमीटर, फिर कितना चला चार किलोमीटर, फिर कितना वन किलोमीटर, आठ चार बारह चार सोलह एक, कितना seventeen kilometres is the answer. Okay, अब Displacement अगर निकालना है तो कैसे निकालेंगे, है ना। तो अगर निकालना है तो पहले ओ से कहाँ गए, ए, फिर ए से कहाँ गए, बी, फिर बी से कहाँ गए, सी, फिर सी से कहाँ गए, डी। तो ओ से ए अगर देखें तो आठ, और ईस्ट के तरफ ये हमारा एक्स और ये वाई, मतलब एक्स के तरफ आई कैप ले लेते हैं। उसके बाद ए से बी निगेटिव वाई की तरफ तो माइनस चार जे कैप, चाहे तो आप डायरेक्टली भी सोच समझ के कर सकते हैं, आसानी से आ जाएगा। फिर पीछे की तरफ एक्स का तो माइनस चार आई कैप, फिर ऊपर की तरफ वाई तो क्या होगा, प्लस वन जे कैप। तो क्या होगा, आठ आई कैप माइनस चार आई कैप कितना हुआ, चार आई कैप माइनस चार J cap plus one J cap, एक में चार गया निगेटिव थ्री जे कैप। तो फाइनली अगर देखा जाए तो ये कहीं यहाँ पे है ना, ये इनिशियल है और ये फाइनल है। देखिए ईस्ट और साउथ के बीच में देखेंगे आप तो इतना बनाने की ज़रूरत नहीं, हमें ये देखना है बस कि चार आई कैप मतलब ये है हमारा और ये बचा, ठीक है, चार और तीन, ये चार और ये तीन, और इधर हमारा आ रहा है, ये Displacement होगा। तो Displacement का जो मैग्नीट्यूड है वो कितना आया बताइए, चार स्क्वायर प्लस थ्री स्क्वायर का रूट सोलह प्लस नौ का स्क्वायर कितना आएगा, पच्चीस का स्क्वायर रूट फाइव मीटर आया। ये एंगल कितना बना रहा है, अल्फा, ये किसके बीच है, ईस्ट और साउथ के बीच, ईस्ट के साथ एंगल बना रहा है। तो एंगल निकालने के लिए क्या करेंगे, टेन अल्फा कितना, थ्री बाई फोर, और ये बहुत ही फेमस ट्रायंगल है, आप याद कर लीजिए। ये कितना डिग्री, थर्टी सेवन डिग्री, और ये नाइन्टी डिग्री, तो ये फिफ्टी थ्री डिग्री होगा, ये थ्री, ये फोर और ये फाइव आता है। तो tan alpha three by four that is alpha कितना, थर्टी सेवन डिग्री, अप्रोक्सीमेशन है, थोड़ा सा एरर है इसमें। तो अल्फा कितना डिग्री आया, थर्टी सेवन डिग्री, दैट इज हम कह सकते हैं थर्टी सेवन डिग्री किधर, साउथ की तरफ, किससे, ईस्ट से, साउथ ऑफ ईस्ट। तो क्या कहेंगे, आंसर हुआ Displacement का five metre thirty seven degree south of east. क्या हुआ, फाइव मीटर तो नहीं, I am sorry five kilometre, क्योंकि आंसर किलोमीटर में आएगा, सब कुछ किलोमीटर में। तो क्या आंसर हुआ Displacement का, five kilometres thirty seven degree south of east, या वेक्टोरियल लिखेंगे तो four I cap minus three J cap, है ना। ऐसे भी आप ये आई जे न भी करें तो भी समझ आएगा। देखिए कितना गया, आठ, चार इधर आ गया तो यहाँ चार बचा, और यहाँ नीचे चार, यहाँ ऊपर एक गया तो यहाँ तीन बचा, ये चार और यहाँ तीन, है ना। तो इनिशियल और फाइनल के बीच अगर इनिशियल से फाइनल की तरफ अगर एक आप लाइन खींचेंगे, लाइन से रे खींचेंगे तो आपको नजर आएगा कि ईस्ट और साउथ के बीच में, ईस्ट के साथ कितना एंगल बनाया, थर्टी सेवन डिग्री, है ना, हाँ साउथ की तरफ है तो बोलेंगे thirty seven degree south of east. ये बोलने का तरीका है। I think आपको समझ आया, नहीं आया तो मुझे आप बता ही सकते हैं कमेंट सेक्शन में, है ना बच्चों।
चलिए और भी काफ़ी क्वेश्चंस हम लोग कर सकते हैं, तो क्यों ना करें। देखिए क्वेश्चन है, a particle moves on a circular path, a particle moves on a circular path of radius r, ठीक है भाई। It completes one revolution in 40 seconds. बहुत बढ़िया। Calculate distance and displacement, calculate distance and displacement in 2 minute 20 seconds. बीस, दो मिनट और 20 सेकंड्स में आपको निकालना है डिस्टेंस और Displacement. देखिए एक सर्कल है, सवाल में कह रहा है एक सर्कुलर पाथ है, ठीक है, हम सर्कल बना दिए है ना। अब सर्कुलर पाथ का जो रेडियस है वो कितना गिवन है, आर। इसमें रेवोल्यूट कर रहा है, मतलब रेवोल्यूशन कर रहा है, है ना। एक रेवोल्यूशन में 40 सेकंड्स लग रहे हैं, मतलब अगर ए से चलना कोई शुरू किया तो इस सर्कल को कंप्लीट एक चक्कर लगाने में कितना सेकंड लग रहा है, 40 सेकंड्स। तो बताइए कि 2 मिनट्स 20 सेकंड, दैट इज 2 मिनट 20 सेकंड, तो क्या होगा, टू सिक्सटी ज़ा वन ट्वेंटी प्लस टू ट्वेंटी, कितना 140 सेकंड। ये तो आप निकाल ही सकते हैं, एक मिनट में 60 सेकंड्स, 2 मिनट में 120 सेकंड्स, तो 20 सेकंड और जोड़ दीजिए 140 सेकंड्स। तो आप खुद बताइए डिस्टेंस अगर निकालना हो तो 40 सेकंड में आप देखिए कितना हो गया, 40 सेकंड में एक रेवोल्यूशन है, एक रेवोल्यूशन मतलब कितना, 2 पाई आर, ये पूरा कंप्लीट होगा 2 पाई आर. तो एक सेकंड में अगर निकालें तो ये कितना होगा, 2 pi r by forty, simple. तो 140 सेकंड्स में जो डिस्टेंस कवर होगा 2 pi r by forty into one hundred forty, zero zero cancel, two two ज़ा फोर है ना, और टू सेवन ज़ा फोर्टीन, कितना आया सेवन पाई आर. ये सेवन पाई आर क्या आया, डिस्टेंस कवर हुआ, क्योंकि ये एक बार दो बार जितनी बार भी चला वो सारा पाथ का लेंथ मिलके क्या आएगा, डिस्टेंस आएगा। तो एक बार में टू पाई आर, दो बार में छः पाई आर, तो और चला है ना। अब बताइए Displacement निकालना है तो क्या करेंगे, तो मैं 140 को अगर 40 से डिवाइड कर दूं तो 43 ज़ा कितना हुआ 120 02। तो 40 सेकंड में एक रेवोल्यूशन हुआ, तो 140 सेकंड में तीन रेवोल्यूशन हुआ और 20 सेकंड हमारा बच गया। 40 सेकंड में अगर एक रेवोल्यूशन हुआ तो 20 सेकंड में क्या होगा, हाफ रेवोल्यूशन। और 140 सेकंड्स को अगर आप बांटें तो क्या होगा, पहले 40 सेकंड्स, फिर 40 सेकंड्स, फिर 40 सेकंड्स, फिर कितना, 20 सेकंड्स। 40 सेकंड्स में ए से घूम के ए में आ गया, दूसरे 40 सेकंड्स में फिर वहीं आ गया, तीसरे 40 सेकंड्स में फिर वहीं आ गया। तो ये तीन 40 सेकंड्स की वजह से जो Displacement होगा तो जीरो होगा। अब बचा 20 सेकंड्स, उसके लिए हाफ रेवोल्यूशन। मतलब अगर ये तो ये उतार लीजिए, उतारना है तो Displacement जब हम निकालेंगे तो डिस्टेंस जैसा काम नहीं करेंगे, वो क्या होगा, बस हमारा इतना ही होगा, है ना। ए से चलना शुरू किया, बता ही दे रहे हैं आपको, है ना, ये आर है तो ये भी आर है। ए से चलना शुरू किया, जीरो सेकंड था, एक बार चक्कर लगाया चालीस सेकंड, फिर एक बार चक्कर लगाया चालीस चालीस कितना अस्सी सेकंड, फिर एक बार लगाया तो कितना होगा एक सौ बीस सेकंड्स, फिर यहाँ पे और तो नहीं रहा। उसके बाद यहाँ पे जब आ जाएगा तो कितना हो जाएगा एक सौ बीस के बाद एक सौ चालीस सेकंड्स, तो वापस यहाँ पे आ गया। मतलब जो Displacement हुआ वापस नहीं, मतलब देखिए जीरो सेकंड में यहीं पर, फिर चालीस सेकंड यहीं पे, फिर अस्सी सेकंड यहीं पे, फिर एक सौ बीस सेकंड यहीं पे, फिर बीस सेकंड यहाँ पे आया। तो Displacement कितना हुआ, आर आर सीधे टू are from क्या होगा ए टू बी, अगर डायरेक्शन देंगे तो। I think आपको बात समझ आई होगी। Displacement क्या होता है, इनिशियल और फाइनल के बीच का डायरेक्ट वाला distance from initial to final. Okay done बच्चों, बहुत बढ़िया। I think आपको बात मेरी समझ आ रही है। ओके, उतारते जाइए। ये सर्कल की बात आई तो एक बात आप जान लें कि मान लेते हैं कि हमारे पास ये सर्कल है और ये रेडियस are है, ए से चलना शुरू किया और पहुंचा ए में, है ना। इसमें मैं कुछ लिख नहीं रहा हूँ, कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स है वो बता दे रहा हूँ। अगर हम बात करें फुल सर्कल की तो बताइए डिस्टेंस कितना आएगा, एक चक्कर में कितना हुआ टू पाई आर, Displacement वहीं से वहीं पहुंच गया तो कितना होगा जीरो, सिंपल। दूसरी बात करें अगर हम, जो कि अभी हम लोगों ने किया हाफ सर्कल, मतलब या सेमी सर्कल, तब क्या होगा, कहां से कहां पहुंचेगा बताइए। अब दोबारा फिगर बना ले, बनाना है तो ए से बी पहुंचेगा, ये वाला आधा ही हुआ, तो पूरा के लिए कितना आया टू पाई आर, तो आधा के लिए कितना होगा बच्चों two pi r by two, that is कितना आएगा पाई आर.
Displacement कितना हो जाएगा? Displacement हो जाएगा सीधे आर आर कितना, टू आर। डायरेक्शन में लिख लीजिएगा अगर ज़रूरत है तो आपको। थर्ड नंबर, अगर अब ये आधा नहीं हो के क्वार्टर हो, यहीं तक हो, ए से सी चल रहा है, ये आर होगा हमारा, तो क्वार्टर सर्कल बोलते हैं इसको, क्वार्टर क्वाड्रेंट। इसमें क्या होगा distance, one fourth of the circle चल रहा है, ए टू सी ये वाला, तो क्या होगा, पूरा तो टू पाई आर है, उसका one fourth pi r by two. या आप एक काम कर सकते हैं, एंगल कितना बना 90 डिग्रीज, तो 360 डिग्री के लिए कितना टू पाई आर आ रहा है, तो एक डिग्री के लिए कितना होगा two pi r by three sixty degree. तो कितना के लिए लेना है हमें 90 डिग्रीज के लिए, ये होगा two pi r by three sixty into ninety, ninety four ज़ा टू टू ज़ा फोर, सेम रिजल्ट आएगा। आप यूनिटरी मेथड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। Displacement के लिए हम डायरेक्ट लेंगे ये वाला, तो कितना हो जाएगा Displacement का मैग्नीट्यूड अगर लें तो ये इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर का रूट डायरेक्ट वाला, तो क्या होगा बताइए, R square plus R square का रूट, तो कितना होगा टू आर स्क्वायर का रूट, are बाहर, तो कितना आया आर रूट टू। तो यहाँ तीन बातें हो गई, क्या क्या, जब फुल सर्कल हो, हाफ सर्कल हो और क्वार्टर सर्कल हो, है ना। अब अगर हम चौथा number one by six of circle, तो वन बाई सिक्स का मतलब वन बाई सिक्स इंटू कितना थ्री सिक्सटी डिग्री, that is कितना डिग्री रोटेट किया साठ डिग्री। तो अलग से बना लेते हैं, ये हमारा आर है, ये भी आर है, और यहाँ रोटेट क्या किया ए से मान लेते हैं डी, ये हमारा कितना डिग्री चला साठ डिग्री। तो डिस्टेंस कितना होगा, मैंने अभी बताया 360 डिग्री में कितना टू पाई आर, तो साठ डिग्री का निकल जाएगा one by six of the circle, two pi r by three sixty degree into sixty, है ना, तो ये आएगा pi r by three. Distance निकालने में कोई दिक्कत नहीं, यूनिटरी मेथड आप लगाइए, एक एक नियम लगाइए, आपका रिजल्ट आ जाएगा। कितना आया पाई आर बाई थ्री। अब Displacement कितना आएगा बच्चों, इसका अगर मैग्नीट्यूड लें तो आप अलग से फिगर बना लीजिए, ये है हमारा, ये आर, ये आर, ये निकालना है, ये कितना डिग्री है साठ डिग्री, ये आर और ये आर दोनों बराबर, तो इसका उल्टा वाला एंगल, इसको अगर हम अल्फा मान लें तो इसका उल्टा ये भी अल्फा होगा, सिंपल। अल्फा अल्फा कितना हुआ टू अल्फा प्लस कितना साठ, मिलके कितना होगा एक सौ अस्सी डिग्री।
तो यहाँ से टू अल्फ़ा साठ उस पार जाएगा तो कितना होगा 120 डिग्री, तो अल्फ़ा कितना आ गया 60 डिग्री। मतलब ये 60 डिग्री है, ये भी 60 डिग्री है, ये भी 60 डिग्री है, तो ये कौन सा ट्रायंगल हो गया इक्विलेटरल ट्रायंगल, मतलब ये भी आर हो जाएगा, समबाहु त्रिभुज। ये 60 डिग्री है और तीनों एंगल्स का सम 180 डिग्री होना है, ये दोनों आर आर बराबर है तो ये दोनों कोण भी बराबर होगा, तो दोनों कोण को क्या होना पड़ेगा 60 डिग्री 60 डिग्री, तो तीनों एंगल्स अगर 60 डिग्री हो गया, तीनों कोण अगर 60 डिग्री हो गया, समबाहु त्रिभुज हो गया, तो ये आर ही आर, तो इसको भी आर होना पड़ेगा, है ना। तो 60 डिग्री में Displacement कितना आया आर आया। ऐसा ज़रूरी तो नहीं है कि ये 60 डिग्री हो, 90 डिग्री हो, 180 डिग्री हो। यहाँ पे अगर हाफ सर्कल 180 डिग्री पूरा हो तो 360 डिग्री, कुछ और भी तो हो सकता है। थीटा एंगल में क्या होगा वो देखने की कोशिश करते हैं। इतना उतार लीजिए आप। चलिए 10 मिनट्स के आसपास और टाइम लग सकता है, कुछ क्वेश्चंस और तो करना पड़ेगा ना, नहीं करेंगे तो हम लोग क्या समझेंगे, फिर क्या ही सीखेंगे, है ना। कितना नंबर की बात हो गई, ठीक है, यहाँ पे किस स्पेशल बात करेंगे हम लोग। ये मान लेते हैं हमारा सर्कल है, जो हमने कहा, मान लेते हैं ए से चलना शुरू किया और बी तक चले, कहाँ पे चले सर्कल में, ये सेंटर ऑफ सर्कल है, रेडियस are है, और ये एंगल जो चला ए से बी कितना चला थीटा। तो बताइए कितना डिस्टेंस होगा और कितना Displacement होगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यानपूर्वक देखिए, है ना। डिस्टेंस में तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर हम लें 360 डिग्री में कितना होगा टू पाई आर, तो थीटा एंगल में कितना होगा two pi r by three sixty degree into theta. जहाँ पे थीटा को डिग्री में लेना है, बात डिग्री में हो रही है, तो डिस्टेंस जो हमारा आया वो आया टू पाई आर, या किताबों में लिखा हुआ रहता है theta by three sixty degree into two pi r. और यहाँ पे आपको बात करनी है डिग्री में। आप ये भी जानते हैं कि 360 डिग्री 2 पाई रेडियन के बराबर होता है, नहीं जानते हैं तो जान लीजिए, 360 degree is equal to 2 pi radian. Radian ऐसा यूनिट है एंगल का, तो 2 पाई एंगल अगर पूरा कंप्लीट करता तो कितना डिस्टेंस कवर करता टू पाई आर. तो एक में कितना करेगा, या थीटा में डायरेक्ट निकाल लेते हैं, कितना होगा two pi r by two pi cancel होकर बस आर बचेगा इंटू थीटा, that is क्या आया आर थीटा. कौन डिस्टेंस, तो डिस्टेंस आर थीटा आ सकता है और ये भी आ सकता है, डिपेंड करता है कि आप कौन सा एंगल का यूनिट इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे बात हो रही है इन थीटा इन रेडियन और यहाँ पे थीटा इन डिग्री। तो याद रहे डिग्री में लेने से आंसर डिस्टेंस का ये आएगा और Displacement का ये आएगा। I am sorry, distance का आंसर ये आएगा और डिस्टेंस का आंसर ये आएगा कब, जब रेडियन में आएगा आर थीटा, और जब डिग्री में लेंगे थीटा को तो थीटा बाई 360 डिग्री इंटू पाई आर. अब वेरीफाई कर लें, जो वैल्यूज आपने आपको बताया निकल जाएगा।
है ना। तो इतना बताने की मुझे ज़रूरत नहीं, इतना आप समझ ही रहे होंगे, आप पुट करके देख लें। जैसे मैं बोलूँ कि थीटा का वैल्यू अगर हम 90 डिग्री लें तो डिस्टेंस कितना होगा, 90 डिग्री बाई 360 गुना टू पाई आर, तो 90 चौक कितना आएगा पाई आर बाई टू, जो कि ऑलरेडी हम जानते हैं। और अगर रेडियन में लेंगे तो थीटा को पाई बाई टू लेना पड़ेगा, क्योंकि 90 डिग्री किसके बराबर होता है, पाई बाई टू के बराबर। कैसे, यहाँ निकाल लीजिए, 90 डिग्री बराबर टू बाई टू पाई बाई तीन सौ साठ गुना नब्बे, तो ये आया पाई बाई टू, तो यहाँ pi by two into R, pi by two R या पाई आर बाई टू। मतलब आप डिस्टेंस का जो आंसर है वो आर थीटा आएगा आपके लिए, कब, जब आप थीटा को रेडियन में लेंगे, और थीटा बाई तीन सौ साठ डिग्री टू पाई आर आएगा कब, जब डिग्री में लेंगे। तो ये तो बात हुई डिस्टेंस की, जो कि आपका ऐकिक नियम यूनिटरी मेथड से निकल जा रहा है, तीन सौ साठ डिग्री का इतना तो इतना का इतना निकल जाएगा आराम से। अब Displacement की अगर हम बात करें तो ये हमारा पूरा थीटा है, ये आर, ये आर, यहाँ पे हमने एक नॉर्मल ड्रॉ किया है ना, ये पूरा डायरेक्ट, यही तो Displacement होगा। अब बताइए 90 डिग्री तो इधर से भी 90 डिग्री, इसको हम मान लेते हैं कुछ, है ना। ये दो जो ट्रायंगल्स हैं, ये एच एच दोनों के लिए बराबर, आर आर दोनों के लिए बराबर, यहाँ कितना डिग्री 60 डिग्री और यहाँ पे कितना 60 डिग्री, 90 90, दो एंगल्स बराबर, ये एंगल ये एंगल बराबर, ये एंगल ये एंगल बराबर, और ये तो कॉमन है, ये साइड भी बराबर है। तो ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल बिल्कुल बराबर, जिसको बोलते सर्वांग सम, कॉन्ग्रुएंट हो गया, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। इसको अगर उलाट के इसमें रख दें तो इसमें चढ़ जाएगा, मतलब ये अगर x है तो ये भी कितना होगा, x होगा, और ये पूरा थीटा है तो इसको कितना होना पड़ेगा, थीटा बाई टू, इसको भी कितना होना पड़ेगा, थीटा बाई टू। तो आप बताइए साइन थीटा बाई टू मतलब ये परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेन्यूज क्या होगा, x बाई are, तो यहाँ से x आ जाएगा r sine theta by two, और हमारा Displacement का जो मैग्नीट्यूड है वो कितना है, टू एक्स है, that is two r sine theta by two. यहाँ पे आप मोड लगा दे, लगाना है तो मैंने लगा रहा था, तो कितना आंसर आया, two r sine theta by two. इसको वेरीफाई करना है कर लीजिए। जैसे थीटा का वैल्यू अगर हम 90 डिग्री रखें तो क्वाड्रेंट होगा, क्वार्टर ऑफ द सर्कल, तो जो Displacement आएगा वो कितना आएगा, two r sine 90 degree by two. Verify कर रहे हैं, आप अलग से कर लीजिएगा, इसको लिखने की जरूरत नहीं थी। Sine 45 degree, sine 45 degree का वैल्यू कितना, वन बाई रूट टू, और टू को लिख सकते हैं हम लोग रूट टू गुना रूट टू गुना आर बाई नीचे तो रूट टू है, root two root two cancel, कितना आ गया आर रूट टू, और आर रूट टू ही तो आना चाहिए था। आप किसी और एंगल के लिए वेरीफाई कर लीजिए। तो ये जनरल एंगल के लिए हो गया थीटा, मतलब ये थीटा 360 डिग्री हो सकता है, थीटा 180 डिग्री हो सकता है, थीटा 90 डिग्री हो सकता है, कितना रोटेट किया उस पर डिपेंड करेगा। आई थिंक आपको बात समझ आई होगी कि थीटा एंगल अगर रोटेट करे सर्कुलर पाथ में तो Displacement का मैग्नीट्यूड आएगा two r sine theta by two और डिस्टेंस आएगा थीटा बाई तीन सौ साठ डिग्री टू पाई आर. कब, जब एंगल को डिग्री में लेंगे, या आर थीटा आएगा जब थीटा लेंगे रेडियन में। आई थिंक आपको बात समझ आ गई, ये काफी इंपॉर्टेंट बात थी, क्योंकि सर्कल की बात चल रही थी इसलिए मैंने कर दी इसको।
है ना। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है a wheel of radius capital R, मतलब क्वेश्चन आप ये देख लीजिए, लिखना ही पड़ेगा, है ना। A wheel of radius capital R is placed on ground, एक चक्का है जिसको ग्राउंड के ऊपर रखा गया, and its contact point is P, and its जो पॉइंट टच में है उस सर्कल का, मतलब वो चक्के का, वो पॉइंट हमारा क्या है, पी पॉइंट, है ना। बहुत बढ़िया, रेडियस आर है। If wheel starts rolling, if wheel it starts rolling, ये घूमना शुरू किया, घूमने से आगे बढ़ेगा, रोलिंग विदाउट स्लिपिंग, स्लिपिंग नहीं कर रहा है मतलब पूरी तरह रोल कर रहा है, जरा सा भी स्लिप करके आगे नहीं बढ़ रहा है, विदाउट स्लिपिंग कह भी दिया है, and completes half a revolution, and completes half a revolution, एक चक्कर का आधा चक्कर, मतलब एक चक्कर का आधा कंप्लीट कर रहा है। तो क्या कह रहा है, find the displacement of point P, find the displacement of point P. तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन है ये। ये कह रहा है कि एक चक्का है, इस चक्के का रेडियस हमारा है ना आर है, जब ये आधा रेवोल्यूशन कंप्लीट करेगा तो ये पॉइंट पी कहाँ चला जाएगा, ऊपर, मतलब यहाँ पे रोल करके कुछ ऐसा होगा कि पॉइंट पी यहाँ पे आ जाएगा। पॉइंट पी पहले यहाँ पे है, ये पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा, तो ये वाला आपको निकालने बोला है। तो चक्का सिर्फ घूम नहीं रहा है, चक्का आगे भी बढ़ रहा है, तो Displacement ये वाला होगा, है ना। आप खुद ट्राई कीजिए, ये पूरा कितना होगा, टू are, तो चक्का इतना आगे भी तो बढ़ा, कितना आगे बढ़ा चक्का, ये निकालना है हमें। ये चक्का जब घूम रहा होगा आधा चक्कर में ये टू पाई आर का आधा गया होगा, मतलब ये कितना आगे बढ़ा होगा, पाई आर, तो ये कितना जमीन को छू के गया होगा, पाई आर, और कितना ऊपर गया, टू are, और ये निकालना है हमें। तो कितना निकलेगा, इसको हम मान लेते हैं एक्स, तो जो एक्स आया वो कितना होगा, पाई आर का स्क्वायर प्लस टू आर का स्क्वायर का स्क्वायर रूट। तो क्या होगा बच्चों, pi r square capital R होगा ये, क्योंकि रेडियस क्या है हमारा, कैपिटल आर।
plus four R square का स्क्वायर रूट। तो दो आर स्क्वायर हमारा कॉमन, क्या बचेगा, pi square plus four square, R square का रूट आर, अंदर बच जाएगा हमारा पाई स्क्वायर प्लस फोर। ये तो बाहर नहीं आ सकता है अभी जो प्लस है, है ना। तो आंसर आया R into pi square plus four का स्क्वायर रूट, है ना बच्चों। I think आपको बात समझ आई। तो ये ख़त्म, और कोई दिक्कत की बात तो नहीं होनी चाहिए, है ना। तो ये एक क्वेश्चन था, एक क्वेश्चन और कर लेते हैं लास्ट, इसको भी क्यों छोड़ें, है ना। चलिए बहुत बढ़िया, the last question for today, या अभी के क्लास का लास्ट क्वेश्चन है हमारा। क्वेश्चन है, a man moves 4 metre along east direction. एक आदमी है जो किधर मूव कर रहा है, 4 मीटर, किधर, ईस्ट की तरफ, पूरब की तरफ। Then 3 metre, then 3 metre along north direction, along north direction. After that he climbs, फिर, फिर वो चढ़ रहा है किधर, after that he climbs up, अब ऊपर की तरफ चल रहा है। A pole to a height, a pole to a height 12 meter मांगा है। Find distance covered, find distance covered by him, simply distance निकालना है, है ना। And his displacement, and his displacement क्या निकालना है, डिस्टेंस कवर्ड और Displacement. तो बताइए क्या हो रहा है, पहले 4 मीटर चलाओ, ये हमारा ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ ऐसे ना बनाते हैं हॉरिजॉन्टली, जो ज़मीन में हम लोग चलते हैं ईस्ट नॉर्थ साउथ वेस्ट ऐसे बना लेते हैं, किसी एक दिशा को फिक्स करेंगे और सब अपने आप फिक्स हो जाएगा। तो किधर चला पहले वो 3 मीटर चला, इसी को अगर एक्स वाई के हिसाब से देखें, ये एक्स वाई और ऊपर की तरफ क्या होगा जेड। तो पहले चला 3 मीटर किधर, ईस्ट के तरफ, सॉरी 4 मीटर ईस्ट के तरफ। तो क्या होगा, जो हमारा Displacement है वो कैसे निकलेगा, चार मीटर है ना, किधर, ईस्ट के तरफ, एक्स के तरफ, मतलब क्या लिखेंगे आई कैप, प्लस फिर क्या तीन मीटर नॉर्थ के तरफ, मतलब वाई के तरफ, दैट इज थ्री मीटर क्या होगा जे कैप। उसके बाद ये मीटर नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा अभी, यानी क्लाइम्स अप मतलब ऊपर की तरफ आ रहा है जेड के तरफ, कितना metre, बारह मीटर, दैट इज जेड के तरफ, तो बारह मीटर क्या होगा के कैप, सिंपल। अब Displacement का अगर हमें मैग्नीट्यूड निकालना पड़े, सिंपली चार स्क्वायर प्लस तीन स्क्वायर प्लस बारह स्क्वायर का स्क्वायर रूट कितना होगा, सोलह प्लस नौ प्लस एक सौ चौवालीस, नौ चार पंद्रह एक, एक एक दो, नौ दो ग्यारह, नौ एक दस, नौ चार तेरह चार, एक एक दो, दो एक दो चार छः और एक, एक सौ उनसत्तर कितना आया, थर्टीन मीटर्स। तो Displacement का मैग्नीट्यूड तेरह मीटर आया। और अगर डिस्टेंस की बात करें तो पहले कितना चला चार मीटर, फिर कितना चला तीन मीटर, फिर कितना बारह, सिंपली जोड़ देना चार तीन बारह सात, कितना मीटर, उन्नीस मीटर। तो डिस्टेंस में कोई दिक्कत नहीं है, Displacement आपको निकालना पड़ेगा वेक्टर के अकॉर्डिंग। आई थिंक आपको बात समझ आई होगी। तो मैंने कुछ चुनिंदे क्वेश्चंस करने की कोशिश, कोशिश किए और उम्मीद कर रहा हूं कि आपको काफ़ी मज़ा आया होगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे स्पीड और वेलोसिटी को। Okay, thank you very much.